नमस्ते, आप सभी को Titili voice astro talk Virgo weekly horoscope the 29th of September to the 5th of October 2024 में स्वागत है। कन्या साप्ताहिक राशिफल the 29th of September to the 5th of October 2024 love life को खुशहाल बनाने के लिए थोड़ा सतर्क रहें। साथी से खुलकर बातचीत करें और सिचुएशन ज्यादा खराब होने से पहले संभालने की कोशिश करें। ऑफिस में नए कार्यों की जिम्मेदारी लें, इससे करियर में तरक्की करने में मदद मिलेगा। इस सप्ताह किसी भी तरह की आर्थिक समस्या नहीं रहेगी। आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। आइए डॉक्टर जे एन पांडेय से जानते हैं कन्या राशि का विस्तृत राशिफल। कन्या लव राशिफल, लव लाइफ के सुहाने पलों की तलाश करें। पेरेंट्स के सपोर्ट से रिश्ते को ज्यादा मजबूत बनाने का प्रयास करें। सप्ताह के दूसरा भाग में प्रेमी को कॉन्फिडेंट के साथ प्रपोज कर सकते हैं। इस सप्ताह लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप वालों को रिश्तों में परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। मैरिड लोगों को ऑफिस रोमांस से दूर रहना चाहिए। कुछ फीमेल्स को जीवन साथी के एक्टिविटीज पर नजर रखने की आवश्यकता होगी। कन्या करियर राशिफल, ऑफिस के कार्यों में छोटी मोटी समस्याएं रहेंगी, जिस पर थोड़ा ध्यान देने की जरूरत होगी। कुछ प्रोफेशनल्स को डेडलाइन के अंतर्गत काम करने में कठिनाई महसूस होगी, लेकिन यह परफॉर्मेंस बेहतर न होने का कारण नहीं बनना चाहिए। आर्टिस्ट, पेंटर्स और म्यूजिशियन के लिए यह सप्ताह अवसरों से भरपूर रहेगा। सप्ताह के आखिरी तीन माइनस चार दिन जॉब इंटरव्यू में शामिल होने के लिए अच्छा रहेगा। ऑफिस में क्लाइंट आपके कम्युनिकेशन स्किल से इम्प्रेस होंगे। नए पार्टनरशिप के लिए साइन करते समय थोड़ा सतर्क रहें। बिजनेसमैन को कोई महत्वपूर्ण फैसला लेने से बचना चाहिए। अभी नए बिजनेस में निवेश नहीं करना चाहिए। कन्या आर्थिक राशिफल, आर्थिक मामलों में ज्यादा समस्याएं नहीं होंगी। आप इस वीक भाई बहनों के साथ धन को लेकर चल रहे विवादों को सुलझाने का प्रयास कर सकते हैं। बिजनेसमैन को विदेशों में व्यापार विस्तार के लिए फंड मिल सकता है। इस सप्ताह आप घर मरम्मत करा सकते हैं या घरेलू उपकरण भी खरीद सकते हैं। म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने से अच्छा रिटर्न मिल सकता है। सीनियर्स बच्चों के बीच धन का बंटवारा करने के बारे में गंभीरता से विचार कर सकते हैं। कन्या हेल्थ राशिफल, इस सप्ताह आपको ज्यादा मेडिकल इश्यूज नहीं होंगे। फीमेल्स को स्त्री रोगों की समस्या हो सकती है।
इस वीक स्किन इन्फेक्शन या गले में खराश की समस्या भी हो सकती है। कन्या राशि की प्रेग्नेंट लेडीज को टू व्हीलर वाहन पर यात्रा करते समय बहुत सावधानी बरतनी होगी। बच्चों को खेलते समय चोट चपेट लग सकती है, लेकिन ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। डिस्क्लेमर, इस आलेख में दी गई जानकारियों पर हम यह दावा नहीं करते कि ये पूर्णतया सत्य एवं सटीक हैं। विस्तृत और अधिक जानकारी के लिए संबंधित क्षेत्र के विशेषज्ञ की सलाह जरूर लें।